नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मोदी सरकार ने Minority Institutions में हो रहे घोटाले का पर्दाफाश किया और सीबीआई को यह मामला सौंप दिया गया है। बताया जा रहा है कि इस देश में Minority Institutions के नाम पे काम करने वाले कई सारे मदरसे और इस तरह के इंस्टीट्यूशन ने ऐसा घपला किया है जिसके बारे में आप सुनेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे। हिंदुस्तान के अंदर में करीब डेढ़ लाख से ज्यादा मदरसे हैं, लेकिन सिर्फ सत्ताईस हजार मदरसे ही रजिस्टर्ड हैं। और यूपीए सरकार के दौरान प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह उस वक्त ये कहा करते थे कि हिंदुस्तान के रिसोर्सेज के ऊपर पहला अधिकार मुसलमानों का है, तो ये एक scholarship की योजना शुरू की गई जिसमें अब तक करीब बाईस हजार करोड़ रुपए खर्च किए गए और ये scholarship बाईस हजार करोड़ में से सत्तानवे परसेंट पैसे वो मदरसों को गए। लेकिन मालूम चला कि हर जगह गड़बड़ झाला है, पैसे जा रहे हैं स्टूडेंट्स के नाम पे, scholarship के नाम पे। मालूम चल रहा है न मदरसा है, न कोई इंस्टीट्यूशन है, ना ही कोई छात्र है। बैंक अकाउंट में सीधे सीधे ये मौलवी मौलाना पैसा खा जा रहे हैं। और जब इसके बारे में पता चला तो चौंतीस राज्यों में सौ से ज्यादा जिलों में इन्वेस्टिगेशन किया गया, इसकी जांच कराई गई और जब खुलासा हुआ, जब इनकी चोरी पकड़ी गई है, तो मोदी सरकार ने इस मसले को सीबीआई को सौंप दिया है। किन किन राज्यों में चल रहा था ये धंधा, कहां कहां ये घपलेबाजी हो रही थी, पूरी डिटेल मैं आपको दूंगा, लेकिन पहले इससे जुड़ी हुई जो मुख्य खबर है उसको जरा सुनिए। Ministry of Minority Affairs had officially lodged its complaint in the matter on July tenth. The investigation involved inquiries in 100 districts across 34 states. Out of the 1,572 institutions scrutinized, 830 were found to be involved in fraudulent activities. The statistics come from 21 out of 34 states, while the investigation into the institution in remaining states are still underway. Now the authorities have ordered the freezing of accounts linked to these 830 institutions. अभी तो खेल की शुरुआत ही हुई है।
1572 Minority Institutions के ऊपर जांच बिठाई गई, जांच किया गया, उसमें मालूम चल रहा है कि 830 फर्जी निकले। मतलब आदर वो नॉन ऑपरेशनल है या फिर है ही नहीं, चल रहा है, लेकिन पैसे लगातार जा रहे हैं। 1572 में 830, मतलब 50% से ज्यादा ये गोरख धंधा इस देश के अंदर में चल रहा है, लेकिन कोई इसके ऊपर सवाल उठाएगा नहीं। अब इतना बड़ा खुलासा हुआ है, कोई विपक्ष की बात आपने सुनी नहीं, क्यों? ये गोरख धंधा ये यूपीए के जमाने से चालू है। और जब सरकार को यह बताया गया कि हुजूर ये सारे पैसे जो हैं ये तो गलत लोगों के हाथ में जा रहा है, स्टूडेंट नहीं है फिर भी, और कुछ तो ऐसी ऐसी कहानी सामने आ रही है कि पैसे तो आप सीधे बैंक में आधार कार्ड के साथ, मालूम चल रहा है कि एक ही आधार कार्ड, एक ही फोन नंबर, उस पे 22-22 बच्चे, मतलब पिता का अकाउंट नंबर है, 22 बच्चे बताए जा रहे हैं उसको, और ये 22 के 22 बच्चे ग्यारहवीं क्लास में पढ़ रहे हैं। इस तरह का फ्रॉड हुआ है। और ये सिर्फ एक जगह नहीं, अलग-अलग राज्यों में, और किन-किन राज्यों में क्या हुआ है जरा सुनिए। स्टेट वाइज ब्रेकडाउन जो है उसका क्या है। छत्तीसगढ़ में 62 इस तरह के Institutions को scrutinise किया गया और सब के सब 62 के 62 Fake पाए गए। वाह, सब के सब Fake. राजस्थान में 128 Institutions को scrutinise किया गया, 99 Fake या नॉन ऑपरेशनल पाए गए। असम के अंदर 68% मदरसे जो हैं वो Fake पाए गए। कर्नाटक के अंदर 64% of institutions were found to be fake. Uttar Pradesh में 44% और बंगाल में 39% Institutions जो है वो Fake पाए गए। तो ये तो कहानी है, हर राज्य में ये चल रहा है। और अभी सिर्फ 1572 की ही जांच की गई है, सारे Minority Institutions मदरसों की जो है वो जांच होनी अभी बाकी है। मामला CBI को दे दिया गया है। अब ये सारे लोग पकड़े जाएंगे, इनको जेल जाना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह से आप सरकारी धन का इस्तेमाल, वैसे मैं आपको बताऊं, उत्तराखंड की सरकार ने काम किया था, कि भाई जो बच्चे जो मिड डे मील खाते हैं उसके लिए जो पैसे दिए जाते हैं, तो लाखों की संख्या में मदरसे जो है वो स्टूडेंट्स अपनी बताते थे कि कोई एक मदरसा है या कोई इंस्टीट्यूट है, वहां पे लड़के हैं पांच, आपने भर के दिखा दिया कि भाई यहां ढाई सौ स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, तो जो मिड डे मील का पैसा जाएगा कितने का जाएगा? पांच लोगों का नहीं, ढाई सौ लोगों का। और कौन क्या कर रहा था, सब खा जा रहे थे। तो धामी साहब ने कहा कि भाई सबका आधार कार्ड और फोन नंबर इंतजाम करो। और जब इसकी जांच की गई, एक दिन के अंदर डेढ़ लाख स्टूडेंट गायब हो गए, नॉन एग्जिस्टेंट थे, थे ही नहीं, सब भाग खड़े हो गए। सबको कहा गया कि हर बच्चे का जो है आप आधार कार्ड निकाल के दो, सारे लोग भाग गए। तो इस तरह का लूट इस देश के अंदर में मची हुई है, तो आगे क्या है? अब कुछ डिटेल देखिए कि क्या इससे जुड़ी हुई खबर आई है, अलग अलग जगहों में क्या क्या कारनामा इन लोगों ने किया है। In Malappuram Kerala, one bank branch disbursed 66,000 scholarship, surpassing the registered number of minority students eligible for scholarship. मतलब केरल के अंदर में छियासठ हजार scholarship जो है आपने बांट दिए, और ये नंबर वो इतना आपके पास था भी नहीं, you are not authorised, लेकिन फिर भी आपने किया। भाई माइनॉरिटी के नाम पे वोट लेने का जो धंधा इस देश में चलता है। केरल से चलिए Jammu Kashmir, in Anantnag Jammu and Kashmir a college of 5000 registered students claimed 7000 scholarships. बताइए, स्टूडेंट है 5000 और 7000 जो है ये scholarship उठा ले रहे हैं। One mobile number of a parent was associated with 22 children, all supposedly in class 11th. In another institution, despite the absence of a hostel, every student claimed a hostel scholarship. बताइए, हॉस्टल है नहीं लेकिन हॉस्टल का भी scholarship ले रहे हैं। ये सब कुछ कागज पे, कोई रोकने वाला नहीं, कोई कुछ नहीं। और ये सब धंधा कब से शुरू हुआ? 2007-2008 से। ये मनमोहन सिंह की सरकार, यूपी की सरकार। In Assam, a bank branch allegedly had 66,000 beneficiaries and the verification team was threatened at madrasa when they attempted to verify student details. छियासठ हजार और बैंक वाले वेरीफाई करने के लिए गए तो धमकी दी गई, मार देंगे तुमको, सत्तन से जुदा। बताइए, ये सारा धंधा चल रहा है इस देश के अंदर। In Punjab, minority students received scholarship despite not being enrolled in school. और पंजाब दो कदम और आगे, स्टूडेंट रजिस्टर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी उसको scholarship मिल रहा है। पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं, सरकार का पैसा है। ऐसा लग रहा है कि इस देश को हम लोगों ने धर्मशाला बना दिया है, माइनॉरिटी मिनिस्ट्री बना दी, scholarship देना शुरू कर। भाई गरीबों को मदद करना है, गरीबों को मदद कीजिए। माइनॉरिटी के नाम पे आप पैसे क्यों दे रहे हो? माइनॉरिटी में भी अगर कोई गरीब बच्चा है उसकी मदद करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन सिर्फ धर्म के आधार पे, माइनॉरिटी होने के आधार पे, यहां तो हिंदुस्तान में धार्मिक माइनॉरिटी है, ये तो संविधान का भी उल्लंघन है। टैक्स पेयर के पैसे को सरकारों ने क्या समझ लिया है? इनको वोट की राजनीति करनी है तो आप जो है टैक्स पेयर के पैसे, हमारी मेहनत की कमाई को आप इस तरह से दुरुपयोग करेंगे। और जांच के दौरान कुछ की फाइंडिंग्स जो आई, मोदी सरकार ने जो जांच कराई, जिसके आधार पर सीबीआई को यह केस दिया गया है, उसके बारे में क्या आया खबर कि out of 1572 minority institutions scrutinised, a staggering 830 were found to be either fake or non-operational. Scholarships meant for genuine minority students were being claimed by these fake institutions. The corruption in this case appears to have penetrated multiple levels of the system. District nodal officer and the institutions were verifying scholarship without on-ground scrutiny. Fake beneficiaries were successfully claiming scholarships. The Minority Affairs Ministry has ordered the freezing of accounts associated with the 830 implicated institutions. बंद कर दिया गया है, कर ही देना चाहिए। और जिन लोगों ने अब तक पैसे उठाए हैं उनसे वसूली होनी चाहिए। एक एक पैसा जो देश का है, जो इन लोगों ने फर्जीवाड़ा करके ये 22,000 करोड़ रुपए, ये जो उसका गबन हुआ है, कहां गया, उसका पूरा हिसाब किताब आना चाहिए। और चाहे उसमें अधिकारी इन्वॉल्व हो, नेता इन्वॉल्व हो, मौलवी इन्वॉल्व हो, प्रिंसिपल इन्वॉल्व हो, जो कोई भी हो, इन सब से पैसे, एक एक पैसे को उगाही करने की आवश्यकता है। और जब उगाही कर लेने के बाद इनको जेल में भेजने की भी व्यवस्था करनी चाहिए। आई होप कि सीबीआई जल्द इस पे कार्रवाई करेगी, इन्वेस्टिगेट करेगी और दोषियों को सजा दिलाने में दो चार कदम थोड़ी तीव्रता से लेगी। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।